हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? होप आप लोग सारे ठीक होंगे। आज हम लोग बीटीसी का टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर, ये वीडियो जो है सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। क्रिप्टो करेंसी एक हाईली रिस्की इन्वेस्टमेंट है, तो आपको अगर ट्रेड लेना है या फिर आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो अपने टीए या फिर अपना एनालिसिस करके ही ट्रेड लेना। मैं सिर्फ आपको एजुकेट कर रहा हूँ। तो चलो सबसे पहले चलते हैं हम लोग बीटीसी के चार्ट के ऊपर। तो गाइज़ यहाँ पे बीटीसी का ये एक फोर आवर का चार्ट है। सबसे पहला जो चीज़ है, बीटीसी एक रेंज बाउंड कर रहा है, यहाँ से सिर्फ यहाँ तक का एक ट्रेड ले रहा है, मतलब यहाँ जा रहा है, यहाँ से रिजेक्ट होकर नीचे एक साम पैटर्न जो है वो बन रहा है इसके अंदर। बट राइट now एक मार्केट के अंदर फुल रेडनेस सी दिख रही है। अगर आप लोग 360 पे जाके देखो ना, तो अभी मार्केट सारी की सारी जो है रेड रेड दिख रही है। लेकिन मैं जो है अभी भी एक लॉन्ग की पोजीशन अभी ओपन करके आया हूँ वीडियो बनाने के लिए। मैं आपको बताता हूँ मैंने क्यों ओपन करी एंड किस हिसाब से मैं ट्रेड लेता हूँ वो सारी चीज़ें। सबसे पहले चार्ट्स को देखें ना, तो मैंने पहले भी आपको बताया, तो एक हम लोग रेंज बाउंड के अंदर घूम रहे हैं। हम लोग 42 के एरिए को सपोर्ट ले रहे हैं, 45 के और एरिए को रेजिस्टेंस ले रहे हैं। एंड शॉर्टर टाइम के लिए हमारे पास ये एक रेजिस्टेंस है अराउंड 44,500 का। यहाँ से नीचे आते हैं, लॉन्ग करते हैं, शॉर्ट करते हैं, ये एक सिस्टम चल रहा है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट इसके अंदर क्या होने वाला है, तो मैंने ये एक जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखा है, ये वाला ट्रेंड लाइन, ये वाला बेसिकली इस वाले ट्रेंड लाइन को एक इसने रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर एक रेजिस्टेंस एंड राइट now फिर सपोर्ट ले रहा है। एंड जहाँ तक मुझे लग रहा है कि मार्केट इस वाले सपोर्ट जो कि अराउंड 43,530 के आसपास है, ओके, एक मेजर सपोर्ट तो नहीं कहूँगा, लेकिन एक शॉर्टर टाइम फ्रेम के लिए एक सपोर्ट है जिसको मान के मैंने अभी एक लॉन्ग पोजीशन इथीरियम के अंदर ओपन करी है। वो भी मैं आपको बताता हूँ क्यों ओपन करी है और कितने पैसों से की है, जो भी चीज़ें हैं वो मैं बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ, मेरे हिसाब से इसको रिस्पेक्ट करेगा मार्केट एंड यहाँ से हम लोग यहाँ जाएंगे, फिर हम लोग यहाँ नीचे ऐसे, एंड इस बार हम लोग अगर 45 के आसपास जाते हैं तो मैं सही बता रहा हूँ, इस बार हम लोग इसको ब्रेक करेंगे और अच्छा खासा टारगेट लेके 45,000 से 47,000 और फिर 49,000 के आसपास जाएंगे आराम से। और आज से ना काफ़ी देर पहले मैं आपको एक डेली के चार्ट पे लेकर चलता हूँ ताकि मैं आपको सारी चीज़ें समझाऊँ। मेरा ये यूट्यूब पे पहला वीडियो है, बट चार्ट्स को मैंने बड़े अच्छे से एनालाइज किया हुआ है। मैंने इससे पहले एक और चैनल था जो कि यूट्यूब ने डिसेबल कर दिया। राइट now reason क्या थी उसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, because उसके ऊपर मैं जो है डिस्क्लेमर नहीं देता था, वैसे ही वीडियोस बनाता था, तो I think उसकी वजह से हमारा चैनल सस्पेंड हो गया था। तो ये एक फॉलिंग वेज था, जो काफ़ी टाइम से बीटीसी इसको लेके आ रहा था सपोर्ट रेजिस्टेंस, और जिस दिन ये टूटी थी कैंडल तो मैंने उस चैनल के ऊपर वीडियो बनाया था कि भाई तुम लोग लॉन्ग ले लो फॉर टारगेट, एक अच्छा लॉन्ग ले लो, भले आप लोग पचास एक्स का लिवरेज लेके ले लो फॉर टारगेट 55,000, ठीक है, पचपन हज़ार डॉलर तक का आप लोग टारगेट लेके चल लो, लॉन्ग ले लो। और मैंने भी लॉन्ग लिए, मैंने तो अपने लॉन्ग 45 पे एग्जिट कर दिए थे बिकॉज मुझे पता था कि वहाँ से एक गोल्डन रेशो तो नहीं, एक फिबोनाची की एक लाइन बनती है जहाँ से हम लोग नीचे गिरेंगे, then again long position open करेंगे, ठीक है। तो हमने अगेन लॉन्ग पोजीशन ओपन करना स्टार्ट कर दी है। तो ये एक फॉलिंग वेज था, जैसे ही टूटा तो हमें पता था कि भाई एक अच्छी खासी रैली दिखेगी अराउंड 45 या फिर 42 के अराउंड, तो हम लोग आराम से फेब के अंदर जाने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी जो बनी थी ना उस टाइम पे, हमने एक मोटा प्रॉफिट लिया था। लेवरेज हम लोग ज़्यादा नहीं लेते हैं, बीटीसी के अंदर 20 का लेवरेज मेरे हिसाब से मैनेज हो जाता है अगर आपको थोड़ा टीए करना आता है, ठीक है। सो राइट now मेरे हिसाब से बीटीसी के अंदर कुछ ख़ास नहीं है, मतलब वैसे तो मार्केट बीटीसी को देख के ही चलती है। तो यहाँ पे एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, ये एरो ख़त्म करते हैं ताकि नीचे जाते हैं। ये एक सपोर्ट है, मैं यहाँ पे थोड़ी सी ड्राइंग जो है ना ख़त्म करता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें समझ आएँ। ये एक ट्रेंड लाइन है, बहुत पुरानी ट्रेंड लाइन है जिसको ये फॉलो कर रहा है और मेरे हिसाब से इसको फॉलो करेगा। अगर इसको फॉलो नहीं करता ये ट्रेंड लाइन को, तो हम लोग एक सपोर्ट जो है, अच्छी खासी जो सपोर्ट है 42,500 तक की, उसको हम लोग पकड़ेंगे, वहाँ से एक बाउंस बैक लेंगे। और इस बार अगर 45 के आसपास जाते हैं, मैं कह रहा हूँ कि एक अच्छा खासा टारगेट लेके चलेंगे 47,000 या 49, 50 एंड 55 तक का, ठीक है। एंड अगर इसको भी मार्केट होल्ड नहीं करता फॉर सम रीज़न, मार्केट के अंदर कोई भी बैड न्यूज़ आती है तो हम लोग गिर जाते हैं, तो हमारे पास एक मेजर सपोर्ट है, ये नहीं टूटेगी, मैं अभी बता रहा हूँ, मार्केट नहीं तोड़ेगी इसको। तो आप लोग लॉन्ग 40 पे आराम से ओपन कर लेना, बड़ा मज़ा आएगा, चीज़ें पॉजिटिव होंगी। अब मैं बताता हूँ आपको इथीरियम के मैंने क्यों, जो शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर चीज़ें हैं इथीरियम की मुझे बुलिश लग रही थी। सबसे जो बैड चीज़ मुझे अभी जो चार्ट्स के अंदर दिख रही है वो इंडिकेटर में मैकडी और आर एस आई को देख के दिख रही है। यहाँ पे मैंने इंडिकेटर कौन करा है, तो यहाँ पे हमें जो है एक बेरिश क्रॉसओवर दिख रहा है फोर आवर के अंदर, जो कि लगता है कि मार्केट को हल्का सा नीचे लेके आएगा। हम लोग अराउंड 42,600 पे भी आ सकते हैं आज के दिन, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आ ही सकते हैं यहाँ से, क्योंकि ये इंडिकेटर जो होते हैं ना लैगिंग इंडिकेटर होते हैं। अगर अभी मार्केट हल्की सी ऊपर गई तो इनका ऊपर से क्रॉस ओवर होगा और हम लोग ऊपर भी जा सकते हैं। ओके, तो मैकडी के अंदर थोड़ा सा डाउन ट्रेंड है, बाकी सारा अभी तक बुलिश है, डरने की कोई बात नहीं। इस चैनल को फॉलो कर लेना, तुम्हें मैं ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो कि इंट्राडे पे एक अच्छी खासी प्रॉफिट, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मज़ा आ जाएगा। अब देखो मैंने यहाँ पे इथीरियम का चार्ट ओपन करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। ये एक इथीरियम का चार्ट है। ओके, इथीरियम पे भी हम लोग एक सपोर्ट लेवल पे हैं, एक अच्छे खासे सपोर्ट लेवल पे हैं। यहाँ पे भी एक क्रॉसओवर हो रहा है, बेरिश क्रॉसओवर। जब भी क्रॉसओवर होता है मार्केट नीचे गिरता है। यहाँ से यहाँ पे क्रॉसओवर हुआ, यहाँ पे हम लोग नीचे गिरे, ठीक है। यहाँ पे बुलिश क्रॉसओवर हुआ, हम लोग अपसाइड गए, हम लोग यहाँ से भी अपसाइड गए। अभी हो रहा है हल्का फुल्का, भले हम लोग एक सपोर्ट यहाँ पे भी। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने एक मान के चलो मेरे पास पाँच सौ डॉलर का एक फ्यूचर ट्रेड का अकाउंट है, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सत्तर डॉलर का ट्रेड ओपन करा है। एंड अगर मार्केट वहाँ से नीचे गिरता है तो यहाँ पे मैं मेन एंट्री लूँगा अराउंड दो तीन सौ डॉलर की। फिर अगेन अगर मान के चलो इससे भी नीचे जाता है तो एक मेजर सपोर्ट जो है वो ट्वेंटी थ्री पे है, वहाँ पे मैं अपना सारा अमाउंट लगाऊंगा, जहाँ पे हमें हमारी जो डीसी एंट्री हो जाएगी वो अराउंड यहाँ कहीं हो जाएगी। और अगर हल्की सी मार्केट पंप होता है तो हमें एक मोटा प्रॉफिट होगा। तो अभी तो मेरे हिसाब से मार्केट मज़ेदार चल रही है, पैसा कमाओ जितना कमाया जा सकता है, मज़े करो। बीटीसी के अंदर कुछ ख़ास नहीं है, अभी एक रेंज बाउंड के अंदर ही है, तो मेरे हिसाब से लॉन्ग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। बट मैकडी के अंदर थोड़ा एक फोर आवर के अंदर थोड़ा दिख रहा है, बाकी अल्लाह खैर करे। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।